दोस्तों, India के मिसाइल डिफेंस सिस्टमों से Pakistan डरा हुआ है। और दोस्तों, ये खाली मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि इन बातों का खुलासा Pakistan के मीडिया में किया जा रहा है। हाल ही में पाकिस्तानी मीडिया में कुछ आर्टिकलों के द्वारा India के मिसाइल डिफेंस सिस्टमों के ऊपर चर्चा किया गया, जहाँ पे उनके तरफ़ से ये जताने का कोशिश किया गया कि India का जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम के ऊपर एडवांटेज है, ये आने वाले समय में साउथ एशिया में strategic बैलेंस या बैलेंस ऑफ़ पावर को बिगाड़ेगा। दोस्तों, असल बात यहाँ पे ये नहीं है कि साउथ एशिया में इससे बैलेंस बिगड़ेगा, बल्कि असल बात यह है कि इससे Pakistan का जो आए दिन दिए जाने वाला धमकी था, वो और कुछ काम का नहीं रहेगा। इवन चाइना से Pakistan जो मिसाइलों को खरीदने का प्रयास कर रहा है, वो भी इससे नाकाम हो जाएगा। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि India अपने मिलिट्री को मॉडर्नाइज करने की तरफ़ आगे बढ़ रहा है और इस modernization program में India के मिसाइल प्रोग्राम और मिसाइल डिफेंस प्रोग्राम एक महत्वपूर्ण कड़ी है। Missile defense shield के लिए India बीते कई सालों से अपना तैयारी कर रहा है और इस तैयारी के तहत जहाँ पे कुछ अन्य देशों से भी मिसाइल डिफेंस के हथियारों को खरीदा जा रहा है तो वहीं पे भारत अपना खुद का missile defense shield भी बना रहा है। अब India के इस modernization program को पाकिस्तानी मीडिया में एग्रेसिव posture का दर्जा दिया जा रहा है और ऐसे हथियारों को ऑफेंसिव हथियार का नाम दिया जा रहा है। पर दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि missile defense shield या बैलिस्टिक missile defence system किसी तरीके का कोई भी ऑफेंसिव हथियार के कैटेगरी में नहीं आता है, बल्कि ये एक तरीके का डिफेंसिव हथियार है, क्योंकि ये दुश्मन के तरफ़ से दागे गए मिसाइलों को रोकता है, ना कि दुश्मन के ऊपर हमला करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और भारत की तरफ़ से इस तरीके का हथियारों को बनाने का डिसीज़न इसीलिए लिया गया क्योंकि Pakistan आए दिन भारत के ऊपर मिसाइल से हमला करने का धमकी देता है। तो एक तरीके से देखे तो Pakistan का भारत के ऊपर मिसाइल से हमला करने का धमकी ही भारत को मजबूर कर रहा है अपना डिफेंसिव कैपेबिलिटी को मज़बूत करने के लिए। दूसरे तरफ़ Pakistan जो आए दिन धमकी देता है, उसे Pakistan अपने लिए डिफेंसिव posture बता रहा है, जबकि India इन धमकियों को काउंटर करने के लिए जो हथियारों का तैयारी कर रहा है, उसे ऑफेंसिव कह रहा है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि Pakistan डरा हुआ इसीलिए भी है क्योंकि अब तक अपने जनता को चूरन चटाते हुए Pakistan द्वारा जो बड़े मिलिट्री बजट का इस्तेमाल किया जा रहा तो वो आने वाले समय में Pakistan का कोई काम का नहीं रहेगा। चाहे Pakistan द्वारा बैलिस्टिक मिसाइल बनाया जाए या फिर क्रूज मिसाइल, Pakistan और भारत के ऊपर मिसाइलों से हमला करने का कैपेबिलिटी नहीं रखता है क्योंकि भारत के पास इन मिसाइलों का तोड़ है। दूसरे तरफ़ ऑफेंसिव रणनीति लेके भारत के ऊपर चढ़ाई करने का क्षमता तो Pakistan के पास है ही नहीं। ऐसे प्रयास में Pakistan को चार लड़ाई हारना पड़ा, चाहे वो 1947 में कश्मीर को हथियाने का प्रयास हो या कारगिल में धोखे से इंडियन टेरिटरी के अंदर घुसने का प्रयास हो। भारत 1965, 1971, 1947 और 1999 चारों लड़ाई में Pakistan को जिस तरीके से खदेड़ा और जिस तरीके से 71 में Pakistan का दो टुकड़ा किया, उसे Pakistan का औकात उसे भले ही पता है। और इस बार भारत अपना तैयारी इस कदर मज़बूत रखा है कि Pakistan द्वारा अगर फिर से भारत के ऊपर कोई लड़ाई थोपने का प्रयास किया जाएगा तो भारत उस लड़ाई को अंजाम तक ले जाएगा और इस बार खाली Pakistan का हार नहीं बल्कि उसका चार टुकड़ा होगा। और दोस्तों इसी वजह से ही Pakistan के अंदर डर फैला हुआ है और Pakistan इस डर को साउथ एशिया के बैलेंस ऑफ पावर का डर के तहत दिखा रहा है, जबकि साउथ एशिया में बाकी कोई भी देश नहीं है जो भारत के डिफेंस कैपेबिलिटी को लेकर कभी भी सवाल उठाता हो या भारत को कभी भी अपने दुश्मन के हिसाब से देखता हो। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।